अगर आप ये कहेंगे कि प्रशान किशो तो देखे पेश्चे से कोई भविश्वक्ता या फिर पंडित तो नहीं है फिर भला कौन उंके भविश्वाने पर यकीन करेगा आपकी जानकारी के बता दू कि ये वही प्रशान किशोर हैं जिनके बंगाल चुनाव को लेकर की गई भविश्वानी सटिक बैटी थी बंगाल का चुनावी रण कम दिल्चस्प नहीं था दीदी के बीजेपी टू डिजिट में सिमिट गई अब देखे पहले के मुकाबले मले ही बीजेपी को सीटे ज्यादा आई हो टीमसी को नेक टू नेक फाइट देने में भाज़पा काम्याबी हुई हो लेकिन सो का आकड़ा चुन नहीं पाए लेकिन क्या आप जानते हैं कि बंगाल फिर इस चुनावी मौस्तर में पीके ने बंगाल की सीटों को लेकर एक नई भविश्वानी कर दिये दी के रहते क्या बंगाल में कम्हर खिलाने का सपना साकार हो पाएग और क्या वो सपना मोधी जीत पूरा कर पाएंगे इसको लेकर इस बार पीके की ताज़ा भविश् चुनाव से ठीक पहले पीम मोधी का दिल हुआ बागबान चुनाव से ठीक पहले बंगाल की 42 सीटों पर बड़ी भविश्वानी देखे सिर्फ धर्म ज्याद पर पहली से ठीक पहले चुनाव आयोग चुनावी तारीकों की घोशना कर चुका है अपके बार कर देखे चुनावी रण साथ चरणों में संपन होगा देश भर की वोटिंग के बार चार जुन के दिन तस्वीर बिलकुल साफ हो जाएगी देश को अपनी एक नई सरकार मिल ज और भारते राश्ट्रिता का अंदोलन यहीं से शुरू हुआ सो तंदता के बात भी देश के बारे में सोचने वाली बात श्यामप्रसा मुकर जी बंगाल से देश भर लेकर गए लेकिन जैसे ही प्रदेश पर वामपन्ति विचार्धारा को कबजा हुआ है बंगाल की धरत सुमिल दूर है और शायद इस कारण दीदी जनता से संग के भेकावे में ना आने की अपील भी समय समय पकरती आई है लेकिन दिन पर दिन जो लोग संग से जुड़ रहे हैं वो यह मानते हैं कि शाखा का सदस्य बनकर उनका बहुत दिक भिकास हो रहा है उन्हें देश के बा बंगाल में संग का कभी कोई खासा प्रभाव नहीं रहा आज उसी बंगाल की धर्ती पर शाखाएं चल रही है आज उसे बंगाल में दिन पर दिन कमल की पंखुडियां खिलने लगी है पिछले बार के देखे लोग सबद चुनाव में पियम हो दी आठार सीटों फग कमल में काम्याब हुए थे और अब की बार टीमसी से ज्यादा सीटे लेकर आएंगे ऐसी भविश्वानी की है राजनतिक विशलेशक और राजनतिक भविश्वक्ता प्रशांत कि शोड ने पंगाल के नतीजे करेंगे सर्प्राइज दक्षिन भारत में खिलेगा कमल ममता पर भारी पड़ेगी मोधी की गारंटी देखे सिर्फ धर्म ज्यान पर अब की बार देखें डंके की चोड पर प्रशांत कि शोड ने इस बात की फविश्वानी की है कि एंडिय गड़ बंधन का 400 से ज्यादा सीटे जीतने का लक्ष पूरा होना मुश्किल है लेकिन पश्चिम बंगाल में चौकाने वाले नतीजे आएंगे खुलकर ये कहा है मैं कोई भविश्वानी नहीं करना चाहता लेकिन पश्चिम बंगाल में बीजीपी का प्रदर्शन टीम से बहतर होगा यहां के चुनावी नतीजे हैरान करने वाले और बीजीपी के पक्ष में होगी ये मोधी का दक्षनी राज्यों का दौरा बीजीपी के लिए अच्छ संकेत है अब जो कि देखे 400 पार की रहा भाजपा दक्षिन पर फत्य करके पाना चाहती है और जिससे देखते हुए पी के इस बात की भविश्वानी कर चुके हैं कि बंगार के लावा बिहार ओडिसा अंद्रप्रदेश तेलंगाना तमिलनाडू और केरल में भी बीजीप महल को भापते हुए पी के इस बात कर संदेश दे चुके हैं कि पहली कि तुनामे भाजपा ज्यादा सीटों पर कमल खिलाएगी यानिकि 42 सीटों पर टेम से को मात दे सकती है यानिकि 24 की पिछ पर पियमोदी बंगार जीतने की तैयारी में है लेकिन क्या दीदी के रहते ऐ गरूड अपलोड